असलाम अलेकूम आज के इस वीडियो में जो हम पढ़ेंगे पास्ट पिपर के MCQs 2019 एक-एक MCQs को बहुत ध्यान से दिखेगा इंशालला मैं कोशिश करूँगा कि हर एक MCQs के डिटेल में जो कॉंसेप बनता है वो मैं आपको बता हूँ तो स्टाइट करते हैं अपना आज का लेक्चर सबसे पहले MCQs जो हमारे बास कह रहा है कि लिमिट एक्स एप्रोच इस तो इंफिनिटी वन प्लस वन अपॉन एन की होल पावर माइनिस एन आपसे पूछ रहा है कि यह किसके बरावर होगा ठीके तो सबसे पहले आपने एक फार्मला पढ़ा है कि लिमिट एन एप्रोच इस तो इंफिनिटी वन प्लस वन अपॉन एन की पावर एन यह आपका बरावर होता है एके ठीके इसका मतलब यह हुआ कि हमें इस जाना पर गिवन है लिमिट एन एप्रोच इस्थ तो इंफिनिटी वन प्लस वन अपॉन अपॉन एन की होल पावर माइनिस एन तो माइनिस एन को अगर मैं लिखना चाओ तो मैं इस तेह लिख सकता हूँ के limit n approaches to infinity 1 plus 1 upon n की power n और minus sign को मैं इस bracket के उपपर लिख दो ठीक है तो ये चीज़ बना कोई बढ़ा है किसके बढ़ाबर होता है e के तो यह हो जाएगा e की power minus 1 और e की power minus 1 का मतलब होता है 1 upon e यानि कि ये इसका क्या होगा अंसर होगा ठीके अगला mcq आपके पास है sign 6x divide by 2x ठीके थोड़ा से ये धुनला हो रहा है तो मैं आपको इसके लिए read करके बदा दे रहा हूँ कि अगला mcq हमारे पास क्या है sign 6x divide by 2x ठीके तो इसको हम किस तरह simplify करेंगे एक बैतरीन सा हल इसके लिए हमारे पास एक तो इसका formula भी हमारे पास ठीके अगर मैं आपको formula के बगार बताओ तो हम यहाँ पर apply कर सकते है एल और पिटर रून वो क्या कहता है कि आपको क्या करना है उपपर derivative लेना है और नीचे derivative लेना है ठीके और उसके बाद पर आप क्या करोगे limit को apply कर सकते हो तो sin 6x से आप जानतो sin 6x का derivative क्या होता है cos 6x और पिजब angle का हम derivative लेंगे तो क्या होता है 6 ठीके divide में आपके पास 2x है तो 2x का derivative क्या होता है हमारे पास 2 ठीके और limit आपको क्या कह रहा है x approaches to 0 यहाँ पर limit को apply कर दो cos आपके पास 6x x हमें क्या किवारे 0 और 7 में हमारे पास क्या है 3 तो 3 तो वैसी रहेगा cos 6 multiply 0 हमारे पास होगा cos 0 और cos 0 बराबर होता है 1 के यह हमारे पास किसके बराबर हो जाएगा 3 के तो इस तरह जो इसका answer हमारे पास वह क्या है 3 है ठीके अगला mcq तो आप function f of x equal to x plus modulus of x ठीके यानि के x plus modulus of x यह हमारे पास सवाल है और आप से पूछ रहा है कि यह even function है odd function है neither even nor odd है या फिर यह circular function है तो even और odd check करने के लिए simple हम क्या करते है जो function हमें given है आपर हम minus sign put करते है यानि के minus का x equal to हमारे पास क्या हो जाएगा minus x और 7 में हमारे पास क्या है modulus में minus का x ठीके आपने पढ़ा है के minus x तो हमारा वैसे रहेगा आपने यह पढ़ा है के modulus function में आप negative लगा भी दो तब भी आपके पास यह क्या रहेगा positive रहेगा ठीके तो जब इसमें सब minus sign common निगा लोगे तो आपके पास बन जाएगा x minus modulus of x ठीके यानि के हमारे पास जो answer आया वो क्या आया x minus modulus of x और हमें given क्या है x plus modulus of x इसका मतलब हमारे पास original function नहीं आया आपने पढ़ाए definition के f of minus x अगर हमारा बराबर हो जाएगा किसके f of x के तो इससे हम कहेंगे even function और odd के लिए हमारे पास क्या होता है f of minus x अगर हमारा minus f of x के बराबर आजाएगा यारी के original function के बराबर आजाएगा तो इससे हम कहेंगे odd function तो हमारे पास original function नहीं आया इसका मतलब के ना तो ये even है ना तो ये odd है ठीके अगला execute number 4 हमारे पास if a is two third away from p to q then a divides the p q two third मतलब होता है हमारे पास two upon three इसको में निकालने का असान तरीका बताता हूँ कि अगर वन थैड़ो टू थैड़ो इसका ratio हम किस तरह निकाले two third का मतलब यू समझे कि denominator में जो number नहीं हमारे पास वो total हिस्सा है यह कि total हिस्सा हमारे पास कितना है 3 है और जो numerator में हमारे पास number होता है उसको हम कहते हैं कि हमारे पास फर्स बंदे का हिस्सा है तो रेशो में हम दो बंदे के बारे में बात कर रहे हैं ठीक है अगर तीन में से पहले बंदे का दो हिस्सा हो गया तो अगला हिस्सा हमारे पास कितना बच गया एक हिस्सा ठीक है तो हमारे पास जो इसका रेशो होगा कि slope of the first and third यानि कि वो लाइन जो फर्स और ठर्ट को क्या करें बैसेक करें तो इसका जो स्लोप आपके पास होता है आप जानतों यह अगर बैसेक करेगा टोटल एंगल कितना होता है 90 तो 90 का आधा कितना होता है हमारे पास 45 यानि कि यह हमारे पास बनाएगा 45 डिगरी और आप कल्कुलेटर में निकाल लोग के 1045 आपका किसके वराबर होता है ठीक है अगला हमसी कि तो हमें कहा रहा है डिस्टेंस ऑफ पॉइंट 2,3 पॉइंट हमें क्या गिवन है 2,3 फ्रॉप एक्सेक्स तो अगर मैं पॉइंट हम क्या करते हैं यक्सेक्स पर डोकरते है ठीक है तो आपको 2,3 का मतलब है कि एक्स एक्स hopelessپ अगर सवाल में कहता है y-axis से तो y-axis से distance हमारा कितना होगा 2 होगा ठीक है और x-axis से हमारा कितना हो जाएगा 3 अगला कहरा आपको the length of the tangent from the point 1,2 to the circle x square plus y square equal to 2 equal to 0 length of tangent निकालने के simple जो circle हमें given होते उस पर हमें square root लगाते हैं और equation में point को put करते हो सबसे बहले x square है और x हमारा किसके बरावार है 1 square के फिर y square है और y हमारा किसके बरावार है 2 square के उसके बाद हमारे बास क्या है plus का 2 ठीक है तो उसको अपस्मलिफाइग कर लो तो आपको दिख रहा है कि 1 का square 1 2 का square 4 और plus 2 यहनिके 4 plus 2 हमारे पास कितना हो जाएगा यह बनेगा हमारे पास 6 sorry यह minus का 2 ठीक है यहाँ पर हमारे पास क्या है minus का 2 ठीक है तो देखें यहाँ बहुत दियान से 1 का square कितना होता है 1 2 का square कितना होता है 4 और 7 में हमारे पास क्या है minus 2 तो 4 minus 2 कितना होता है हमारे पास 2 और 2 plus 1 कितना होता है 3 यहनिकि जो इसका answer ही है हमारे पास का square of 3 तो जब कभी भी आपको length of tangent बोलेगा तो जो भी सरकल आपको given है उस पर आप square root लगाके और आप क्या करोगे point को put कर दोगे अगला है अब से क्यूस 2 lines represent by ax square plus 2 hxy plus by square equal to 0 where a hb are not all 0 will be orthogonal और तो कब होता है यह हमारे पास combined equation के लाइन है ठीके तो combined equation में orthogonal का मतलब होता है perpendicular और perpendicular कब होता है जो हमारे पास a plus b मैं लिख बिज़े रहा हूँ के a plus b हमारा बराबर होता है किसके 0 के ठीके तो यह हमारा answer है next mcq हमें कह रहा है the radius of the circle x square plus y square plus 2 gx इसमें आपको radius of circle बताना है तो आप जानता हो कि radius of circle का formula होता है आपने formula पढ़ा होगा कि c बराबर होता है g square plus f square और हमारे पास क्या होता है minus r square ठीके तो यहां से अब r को अलग कर लो तो r square आपका बराबर हो जाएगा किसके g square plus f square और 7 में हमारे पास क्या होगा यह plus कसी उसलब जाया क्या हो जाएगा minus कसी जब square होगे आप तो यहां पर क्या लग जाएगा root तो उसका अंसर क्या होगा g square plus f square minus c square root में तो आपके पास पहला option क्या है correct है उसके बार आपको कह रहा है d by dx ln x की power a इसका आपको क्या करना है derivative लेना है यहनि कि ln function है तो d by dx सवाल क्या आपके पास d by dx ln x की power a आपने basic rule पढ़ा होगा कि जब कभी भी ln आता है तो सबसे बहले हम क्या करते है one upon function लिखते हैं यानि कि हम क्या लिखेंगे x की power a चीके उसके बाद हम function का derivative लेते हैं यानि कि d by dx x की power a इसका में क्या करना है derivative लेना है ठीके तो बहुत द्यान से देखें one upon x की power a और सबसे पहले आप यहां पर power rule apply करोगे सबसे पहले हम a लिखेंगे फिर a में एक minus करेंगे यानि कि a minus one ठीके न और x का derivative क्या होता आपके पास one सही है यह हमारे पास क्या बन गया अच्छा इस type का हमारे पास कोई option नहीं है इसका मतलब में मजीद simplify करना होगा यानि के one upon x की power a multiply by a और यहां पर आपके पास क्या है x की power a minus one तो उसको में सकता हो x की power a multiply by x की power minus one सही है मैं power को क्या कर दिया है आपर break ठीके तो इस तरह हमारे पास x की power a से x की power a क्या हो गया cancel उपर हमारे पास बच गया a यह x की power minus one है जिसको आप नीचे लाओगे तो यह बन जाएगा x की power one यानि कि जो उसका सही answer है वो क्या है a upon x ठीके अगला mcq था हमारे पास integration है के x की power minus one तो integration हम किस तरह निकालेंगे x की power minus one into dx है सही है तो integration का मतलब है x की power minus one का मतलब है one upon x into dx सही तो आपको पता हो चाहिए कि one upon x किसका derivative होता है ln x का derivative one upon x होता है तो one upon x का integration हमारे पास क्या होगा ln x हो जाएगा ठीके तो हमारे पास जो इसका सही answer है वो क्या है ln x और अब जानतों उसका हम के रहते हैं constant बीच में चुट गया the necessary condition for f of x to have extreme value extreme value के लिए हमारे पास किसी function का हम सबसे बहुत उसका first derivative लेते हैं और first derivative को हम क्या करते हैं जिरो के बड़ाबल लिखते हैं तो हमारे पास f prime of x equal to 0 ये क्या होगा सही answer अगला हमारे पास कह रहा है कि सब्सक्राइब के और समय क्या होगा तो कॉसेग का का इंटरेशन निकालने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कौसेग स्क्राइब होता है या आपको direct को सब्सक्राइब का मालूम हो ठीके तो हम जानते हैं के हमारे बावाइल माइनिस Kimberly, मेलि Bate oh School Contracted स्कॉॉर एक्स टो यह फार्मSmelli एम अते पास कर प्रहिए कर से I think is positive एमता हैं यह होता है मैनिस कषए क्सवैंघ्सक्राइब कोसेक का जो integration होगा कोसेक स्क्वायर का integration हमारे पास क्या होगा माइनस कॉट एक्स ठीके म सी क्यूट नूमर 14 है डिस्टेंस बिट्वीन दा-फोसाइब अफ इलिप्स के दर्मयां में कितना इस नहुता है फोकस का ठीके तो हम जानते हैं कि focus का distance कितना होता है 2C ठीक है right side पर जागो दूसरी left side पर जागो दूसरी तो कितना बनता है 2C आपने पढ़ा होगा कि जो आपका C है वो बराबर होता है A, E, K तो हमारे पास जो सही option है वो क्या है 2A, E उसको हमारे पास if E equal to 3 upon 2 then the conic is 3 upon 2 का मतलब होता है 1.5 और 1.5 हमारा 1 से greater है तो आपने पढ़ा है के parabola में E हमारा 1 के बराबर होता है E less than 1 होता है और hyperbola में E greater than 1 होता है इसको मतलब यह हमारे पास hyperbola है अगला एमसे क्यूद दा वर्टेक्स आफ पराबोला आपको वर्टेक्स निकालना है तो आप जानते हो आपको जो form की बाने X plus 2 का होली स्क्वार equal to अगर में से general form बनाओ तो क्या हमारे पास क्या होता है X minus H का होली स्क्वार equal to 4 A और 7 में क्या होता है हमारे पास Y minus K अब इससे आप compare करो देखो यहाँ बहुत दियान से X तो आपका X के बराबर हो गया यहाँ पर minus H इसको मतलब minus H आपका किसके बराबर हो गया 2 के तो यहाँ से जो आपका H है वो किसके बराबर हो जाएगा minus 2 के सही अब यहाँ से हम देखते हैं अगला अगर यहाँ पर x नहीं होगा यहाँ पर आपके पास अगर यहाँ पर x है तो पिर यहाँ पर x नहीं होगा अगर यहाँ पर y है तो पिर यहाँ पर y नहीं होगा एक कोई equation बनेगा इसका अगर यहाँ पर y है तो पिर यहाँ पर x होगा और अगर यहाँ पर x से तो फिर यहाँ पर क्या होना चाहएं य ठीक है पहले हम इसके लिए से देखते हैं तो हमारा k किसका बराबा हो देखा यहाँ पर y के बराबर अगर y मालने इसको और minus के बराबर तो हमारा के किसके बड़ाब हो जाएगा 1K इसका मतलब के एक्वल टू 1 इस तरह हमारे पास जो इसका अंसर वनेगा वो क्या वनेगा माइनिस टू कॉमा 1 सही है यह हमारे पास इसका क्या वनेगा वर्टेक्स ओफ पैरा बोला लेकिन आपको एक यानि कि अगर इसके लियाज से तो अंसर क्या है आपका सॉरी ये भी नहीं है कोई अशा आप्ट है हाँ ये रहा बच्चो सेकेंड आप्शन माइनिस 2,1 और अगर यहाँ पर वाई है तो पिर यहाँ पर क्या होगा एक्स तो इसके लियाज से फिर हम वो बराबर हो जाएगा किसके अब देखें यहाँ पर वाई वाई के बराबर माइनिस के यहाँ पर प्लस कर टू इसका मतलब माइनिस के आपका बराबर हो जाएगा 2 के तो यहाँ से जो आपका के है ये बराबर हो जाएगा माइनिस 2 के और जो आपका H किसके बराबर होगा आपका 1K ठीक है इसके लिए आज से H हमारा बराबर होगा 1K तो हमारे पास क्या अंसर बन रहा है K equal to minus 2 और H equal to 1 यानिके सेम अंसर है minus 2,1 तो यहाँ पर जो आपके पास सही अंसर है वो क्या है minus 2,1 ठीक है अच्छा minus 1 यहाँ पर उस option दिया वह है minus 1, minus 2 इसके लिहाँ से हमारे पास क्या बनेगा H equal to 1 और K equal to minus 2 तो इसके लिहाँ से हमारे पास 1, minus 2 तो बुक में आपको यह answer दिया वह है यह 10 years में और आपको बता दिया चो आपके पास प्रिपर में सही हो उसको आप देख लिएगा अच्छा अगला हम चुक्व हमristian vector of a point p position vector کو हम represent करते है 0p से टीक के origin से हम represent करते है position vector को तो हमारे पास last option क्या है ठीक है mscq number 19 हमारे पास से integration के बारे हैं पूछkami आप जानतों कहा है जो हमारा function है original वह denominator में इस तरह function दिया वह야 f prime of x और नीचे हमारे पास क्या दिया वह है f of x और साथ में हमारे पास किया है d of x ठीक है तो आप जानते हो अगर किसी function का derivative पर मौझूद हो तो इसका जो answer होता है वो क्या होता है ln function ठीक है यानि कि हम दिखेंगे क्या यह formula है basic तो ln function plus c जो इसका सही answer है वो क्या है ln function plus c आगे आपको the domain of the function domain of function के लिए मैं आपको बताया था अगर आपने मेरी वीडियो देखी है तो उसमें में रख बताया था कि हमारा denominator 0 नहीं होना चाहिए तो आप देखें हमारा given क्या है x plus 1 और divide में हमारे पास क्या है x minus 1 तो इसमें चेक करें आप x की कौन सी वैलो पर आपका denominator 0 हो जाएगा तो इसका मतलब क्या है अगर मैं यहां पर x 1 बुड़ गर हूँ तो 1 minus 1 हमारे पास क्या हो जाएगा 0 इसका मतलब हम 1 put नहीं कर सकते हैं तो हम all real number कुछ भी बुड़ गरो कोई फाग नहीं पड़ेगा लेकिन आप वन पूर्ट नहीं करोगे तो जिसका सही आप्शन है वो क्या है और रियल नंबर एक्सेप वन यह वाला सही आप्शन नहीं है यह घलत यहां पर टिकलर अब अमीद करता हूं कि आपको आज का लेक्चर सुन्माया होगा वीडियो देखने के लिए शुकूरिया अल्ला आपिस